नमस्कार तुस्तों, आप सबका एक बार फिर से बहुत बः स्वागत है माई टिक्स वीडियो चैनल में दोस्तों, आज मीरे हाथ में देख सकते हैं दो फोन हैं इस फोन का अगर मैं डैलर ऊपने करूं तो इसके डैलर में आप देख सकते हैं कोई भी फोटो जो है नहीं लगा हूआ यहाँ पे इसका Contact List भी जो है उपन करेंगे, तो इसके Contact List में भी जो है कोई फोटो आपको जो है नहीं देखने के लिए मिलेगा. लेकिन वह ही इस phone का dollar open करेंगे तो इसके dollar में आप देख सकते हैं एक photo लगा हुआ है अगर मैं यहाँ पे इसका contact list open करूँ तो contact list में भी आप देख सकते हैं एक photo लगा हुआ है जो की देखने में काफी सुन्दर जो है लग रहा है इस phone के डाइलर को कोई भी देखेगा ना तो देखके यहाँ पे सोख हो जाएगा और सोचेगा कि मैं भी अपने phone के डाइलर में फोटो जो है लगा पाऊँ मैं भी अपने phone के contact list में फोटो लगा पाऊँ कैसे लगा है आप अपने फोन में कैसे लगाऊगे जानने के लिए वीडियो को आपको सुरू से लेखे अंतक देखना होगा अगर आप ये वीडियो सुरू से लेखे अंतक देख लेते हैं तो बिलुकूर आप अपने फोन के डायलर में फोटो जो है लगा सकते हैं और आप आपने फ़ोन के contact list में भी जो है फोटो लगा सकते हैं तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं बताते कि आप अपने phone के डालर बटन में फोटो कैसे लगाऊगे contact list में भी जो है फोटो आप कैसे लगाऊगे तो उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों सबसे पहले आपको प्लेश्टूर पे जाना होगा प्लेश्टूर खुलने के बाद आपको यहां पे सर्च करना होगा यह जो सर्च बॉक्स आपको दिख रहा है उपर की तरफ इ जैनी इसके उपर टच करोगे तो यह एप आप आजाएगा फिर आपको इसको अपने फॉन में इस्टॉल कर लेना ध्यान से देख लिए यह अप्लिकेशन है इसके अलाबा कोई दूसरा अप्लिकेशन आपको डाउनलोड नहीं करना है उसके बाद जब ओपन करोगे तो य दोस्तों यहां पर यह ओफ में लेगा ओड्यान आपको पलज कुछ है तो आपको फिर्फ फॉला आइकन पर आपको टच करके अपने गयलरी में आंग जाना आटेरी में आते हो आपको फोटो जोंडिकेशन उनलेक्ट कर लिए तो दो में यहां यहां पर ऊप्वोटो जो तो यहां पर allow माएंगा, allow आप दे दीजेगा, तो background में हलका हलका आपको यह दिखना इस्टार्ट हो जाएगा, उसके बाद आपको setting बाल आइकन पर touch करना है, setting आइकन पर touch करना है, तो यहां पर यह ratio आप फूल कर लिजेगा, उसके बाद यह vertical align है, इसको आप नीचे उपर यहां से कर सकते है फोटो को, और यह horizontal है, आप इसको side by side फोटो को कर सकते है, उसके बाद आपको नीचे की तरफ आओगे, तो यहां पर draw overlay permission देखने के लिए मिलेगा, skin permission तो इसको आप लोग on कर दीजेगा, on करने के लिए आपको यहां पर नीचे आना होगा, installate app के अंदर और यहां पर designate push मिलेगा, इसके उपर touch करके इसको on यहां से कर दीजेगा, यहां से allow देजेगा, यह on हो जाएगा, उसके बाद आपको back काना है, ठीक है, back काना है, बाद आपको फिर से इसमें कुछ setting करना है, अब यहां पर back आगे, तो यहां पर देख सकते, select app का option दीख आपको select app आपको अप्शन पर touch करना है, इसके बाद यहां पर आपको search box मिलेगा, तो इसमें आपको search करना है, पी एच ओ इन फो फोन लिक के, फोन लिक के search करोगे, तो यह आ जागा, तो इसको आपको यहां से on कर देना है, on करने के बाद आपको back आना है, बाद पूरी तर इसके लिक लिम लगा, जो आप photo वहां पे set किये हो, तो यहां पर आप देख सकते हो, वही photo जो है, contact list में भी दिख रहा है, यहां पे recent call में भी दिख रहा है, और मैं dollar button ओपन करो, तो dollar button में भी जो है, यह photo जो है दिख रहा है, जो कि देखने में काफी सुन्दर लग रहा ह तो इस तरह से आप जो है दोस्तो, dollar button के background में, dollar button में, आप contact list में, recent call में सभी में जो है, photo लगा सकते हैं, वीडियो कैसा लगा, वीडियो से ज़रा कुई सवाल है, अभी भी आप कमन में, तो आप हमें नीचे comment करके बता सकते हैं, उमीद है यह trick आपको काफी बटिया लगा होगा, काफी पसंद आया होगा, तब तक के लिए, ठेक क्यार, बाय बाय दोस्तो,